हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर दिल से। तो दोस्तों बात करेंगे एपिसोड नंबर आठ की, राइट। और स्टार्ट करने से पहले सातवें एपिसोड में क्या हुआ था, किन स्टॉक्स की हमने चर्चा करी थी, एक बार देख लेते हैं। दोस्तों इसको मत दिल से लेना, अंदर जो बताऊंगा उसको सुन लेना प्लीज़, राइट। तो दोस्तों एपिसोड नंबर सात में ये कुछ स्टॉक्स थे जिनकी हमने चर्चा करी थी। अगर आप इन स्टॉक के बारे में जानना चाहते हो तो डेफिनेटली लिंक्स नीचे मिल जाएंगे, आप चेकआउट कर सकते हो। साथ में दोस्तों आपने इसमें भी ऑलमोस्ट सेवेंटी सेवन कमेंट दिए थे इस एपिसोड पर। और दोस्तों जैसे आपको पता है सभी के सभी कमेंट मैं नहीं ले पाऊँगा, दिल से माफ़ी चाहूँगा उसके लिए। आप रेगुलर कमेंट कीजिए, डेफिनेटली आपका दिन भी आएगा और डेफिनेटली आपके स्टॉक के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। तो निराश होने की आवश्यकता नहीं है, नीचे कमेंट कीजिए, आपका नंबर भी डेफिनेटली आएगा। और दोस्तों कुछ भी समझ आएगा तो मेक श्योर लाइक कर देना, शेयर कर देना फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, और साथ में कमेंट पक्का करना। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। जैसे आपको पता आज TATA MOTORS में दस परसेंट का सर्किट देखने को मिला है, राइट। और आपने न्यूज़ तो पढ़ ली होगी, नहीं पढ़ी तो आपको बता देना चाहता हूँ, जो TATA MOTORS छोड़ो, ये जो इशू आ रहा है ये ग्लोबली इशू देखा जा रहा है, मतलब ग्लोबल पूरे वर्ल्ड वाइड ये इशू देखने को मिल रहा है, वो है दोस्तों चिप शॉर्टेज। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं दिखा देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, इन चिप शॉर्टेज की कमियाँ हो रही है। ये वैसे क्यू फोर में भी देखने को मिली थी, लेकिन कंपनी ने डाइजेस्ट कर लिया था, मतलब हमारे stock market के प्राइस ने डाइजेस्ट कर लिया था। लेकिन कंपनी ने दोबारा वार्निंग दी है कि भैया क्यू वन में, मतलब जो भी चल रहा है इसमें भी इसकी शॉर्टेज देखने को मिल सकती है। दोस्तों ये सिर्फ इंडिया में नहीं है, ये ग्लोबली देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली दोस्तों अगर क्यू वन में भी ऐसा कुछ देखने को मिलता है, उससे मिल चुका है, राइट, मिल चुका है, और इसी वजह से आपको ऑलमोस्ट जो स्टॉक में दस परसेंट का सर्किट, लोअर सर्किट देखने को मिला है। अब फ्यूचर में स्टॉक में क्या हो सकता है, चार्ट के माध्यम से जानने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों मैंने TATA MOTORS का चार्ट आपके लिए ड्रॉ कर लिया है। एंड दोस्तों you can see ये एक रेजिस्टेंस एरिया है, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस मतलब ये जो तीन सौ साठ रुपये का जो लेवल या मार्क है ये एक अब वीक पड़ चुका है। तो ये रेजिस्टेंस की तरह काम किया, स्टॉक नीचे गिर गया, एक न्यूज़ भी आई, साथ में स्टॉक धड़ाम हो गया। एंड दोस्तों अब स्टॉक में क्या करना है आपको वो आपको बता देता हूँ। दोस्तों मेरा मानना है स्टॉक का जो सपोर्ट एरिया निकल के आता है वो निकल के आता है दो सौ अस्सी रुपये और दो सौ पचासी रुपये, जो मैंने यहाँ ड्रॉ कर रखा है ये रहा। एंड दोस्तों you can see ये सपोर्ट एक बार, दो बार, तीन बार, ऑलमोस्ट तीन बार टेस्ट हो चुका है सपोर्ट, राइट। अगर ये इसके नीचे क्लोज करता है एक कैंडल तो डेफिनेटली ये चिंता का विषय हो सकता है। अगर ये नहीं करता है, और मेरा मानना है दोस्तों ये दोबारा से यहाँ कहीं सपोर्ट ले सकता है। तो अगर आपको दो सौ अस्सी रुपये के लेवल्स में TATA MOTORS आने वाले वक्त में दिखता है राइट। तो भैया डेफिनेटली एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है। लेकिन अगर ये दो सौ अस्सी रुपये का लेवल एक अचानक से तोड़ देता है, इसके नीचे तोड़ मतलब गैप डाउन खुल जाता है इसके नीचे, तो डेफिनेटली TATA MOTORS में काफ़ी नीचे के लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको वेट करना है अपॉर्चुनिटी का, देखना है कि दो सौ अस्सी दो सौ पचहत्तर के लेवल्स में क्या होता है। अगर इसके नीचे गैप डाउन खुलता है तो डेफिनेटली भैया काफ़ी नीचे के लेवल्स आपको TATA MOTORS में देखने को मिल सकती है। दो सौ रुपये के लेवल्स तो अपने अपने सिस्टम में फीड कर लो फिर आराम से, ठीक है भाई। बढ़ते हैं हमारे अगले स्टॉक की तरफ जिसका नाम है, दोस्तों आपने इस स्टॉक के बारे में पूछा था, स्टॉक का नाम NCC है, NCC करके है। आपको याद होगा राकेश झुनझुनवाला जी की भी स्टॉक में होल्डिंग है और आपको मैंने बहुत क्लियर कहा था 82 85 के लेवल से आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। मैंने इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो एनालिसिस भी किया था, मैंने आपको बतलाया था स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है। एक सौ एक रुपये के टारगेट आपको बहुत जल्द देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। You can see यहाँ इसने सपोर्ट लिया सेम प्राइस में 82, जैसे मैंने आपको बताया था अपॉर्चुनिटी मिलेगी एट्टी टू रुपीज़ के आसपास। You can bet on it, मतलब आप उसको बाय करके चल सकते हो। बस हमारा एक जनरल व्यू था, आप एक बार खुद की रिसर्च ऐड कर लिया करो। एंड दोस्तों you can see अभी 91 चल रहा है, डेफिनेटली सौ रुपये का प्राइस टेस्ट करेगा। ये हमारा टी वन था एंड जो टी टू निकल के आता है वो एक सौ बीस रुपये निकल के आता है, मतलब टारगेट नंबर दो, राइट। तो डेफिनेटली आप स्टॉक को होल्ड कर सकते हो अगर आपने होल्ड किया है। स्टॉप लॉस की बात करता हूँ तो आप ये वाला स्विंग या ये वाला स्विंग स्टॉप लॉस के रूप में यूज़ कर सकते हो, जो 78 और 79 रुपीज़ के आसपास निकल के आता है। मात्र चार रुपये का स्टॉप लॉस था, टारगेट आपको पता ही है। अब बात करते हैं हमारे दोस्तों E K C, right. E K C मतलब एवरेस्ट कैंटो सिलेंडर, अगर मैं गलत नहीं बोला तो I think यही फुल फॉर्म है। आपको पता है ऑक्सीजन सप्लाई करती है और जैसे कोविड टू आया था, मतलब कोविड टू की जो लहर आई थी उस समय बहुत ज़्यादा क्राइसिस हुआ था, किसका, ऑक्सीजन सिलेंडर्स की, ऑक्सीजन की। तो ये ऑक्सीजन सिलेंडर बनाने का काम करती है। एंड दोस्तों बहुत अच्छी रैली उस समय देखने को मिली थी, स्टॉक ऑलमोस्ट बहुत अच्छे तरीके से ऊपर पंप हुआ था, लेकिन अब डंप भी हुआ है। तो अब आप स्टॉक में क्या करना है दोस्तों, अगर आप यहाँ कहीं स्टॉक में फंस चुके हैं तो मैं बोलूँगा अगर हो सके तो सेवेंटी एट रुपये स्टॉक का सपोर्ट निकल के आता है। ये देख सकते हो ये रहा सपोर्ट एरिया है। अगर ये स्टॉक सेवेंटी एट या सत्तर रुपये के अलावा सपोर्ट लेता है तो आप स्टॉक को दोबारा एंट्री कर सकते हो शॉर्ट टर्म टारगेट के लिए। लेकिन दोस्तों ध्यान रखो ये स्टॉक ऑलरेडी बहुत ऊपर जा चुका है, तो मैं बोलूँगा पचास रुपये का स्टॉप लॉस पक्का लगा लेना। तो देख लो दोस्तों, अगर आपका रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल बैठता है तो आप स्टॉक में एंट्री कर सकते हो, अगर नहीं बैठता तो आप इग्नोर करो, क्योंकि दोस्तों सत्तर अगर सतहत्तर अठहत्तर रुपये में अगर एंट्री करोगे, पचहत्तर रुपये में भी एंट्री करोगे, पचास का स्टॉप लॉस लगाओगे तो पच्चीस रुपये का स्टॉप लॉस होता है। तो सोच समझ के रिस्क मैनेजमेंट को ध्यान रखते हुए इन्वेस्टमेंट करना, राइट। बाकी इसके जो एक बार प्रॉफिट है क्यू फोर के, एक बार वो देख लो कैसे आए हैं। मैंने नहीं देखा ना मेरी स्टॉक में होल्डिंग है। हाँ मैंने आपको रिकमेंड पक्का किया था अस्सी रुपये और अस्सी और पचासी रुपये के लेवल्स में, जब स्टॉक वहाँ से ऑलमोस्ट डेढ़ सौ रुपये तक चले गया था। मेरे जो टारगेट थे एक सौ बीस रुपये, एक सौ तीस रुपये थे, जो अगले तीन चार दिन के अंदर आ गए थे, राइट। तो मैंने आपको बतला दिया EKC में आपको क्या करना है। बढ़ते हैं हमारे अगले स्टॉक की तरफ, उत्तम स्टील गालवा, ठीक है। अगर मैं नाम सही पर पढ़ाऊँ तो यही नाम है I think उत्तम स्टील। तो दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक का सपोर्ट एरिया ये रहा। एंड दोस्तों you can see इसने एक रजिस्टेंस बनाया, सेम रजिस्टेंस, मतलब ये एक रजिस्टेंस है, ये सपोर्ट है। अब अगर ये स्टॉक यहाँ सपोर्ट ले लेता है, क्या निकलता है, तीन रुपये साठ पैसे। तीन रुपये साठ पैसे काफ़ी इंपॉर्टेंट मार्क लेवल है फॉर the उत्तम स्टील। अगर ये सपोर्ट यहाँ ले लेता है तो डेफिनेटली स्टॉक में आपको दोबारा एक तेज़ी देखने को मिलेगी, जो स्टॉक को आराम से साढ़े सात रुपये और आठ रुपये के लेवल्स तक लेके जा सकता है। लेकिन अगर ये स्टॉक इसके नीचे क्लोज कर देता है तो डेफिनेटली आपको फिर बहुत तगड़ी वाली सेलिंग देखने को मिल सकती है, स्टॉक को एक रुपये और दो रुपये तक लेके आ सकता है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको तीन रुपये पचास पैसे के लेवल्स में देखना है कि स्टॉक में कैसा प्राइस एक्शन बन रहा है, कैसा वॉल्यूम बन रहा है। तो वहाँ पर आपको अपॉर्चुनिटी का तलाश नहीं है, price plus volume equal to buy या सेल। तो वहाँ पर अपॉर्चुनिटी देखना, आंखें बंद करके बाय मत करना, वहाँ पहले देखना क्या चल रहा है, राइट। बढ़ते हैं हमारे ये Lypsa Gems करके ज्वेलरी कंपनी है, जैसे आपको पता है डायमंड एंड ज्वेलरी का काम है स्टॉक का। ये स्टॉक मैंने आपको I think साढ़े चार रुपये या पाँच रुपये के आसपास तो रिकमेंड किया था, मुझे अब एग्जैक्ट रियल प्राइस याद नहीं आ रहा है, राइट, क्योंकि मैं हर स्टॉक में पैसा नहीं लगाता हूँ, ठीक है। आपको मुंह पे बोल रहा हूँ भाई, रियलिटी बता रहा हूँ, मैं हर स्टॉक में पैसा नहीं लगाता हूँ, जो मुझे अच्छे लगते हैं उन्हीं में लगाता हूँ। ये भी अच्छा स्टॉक है, ऐसा नहीं बेकार स्टॉक है, ये भी अच्छा स्टॉक है, राइट, लेकिन मैं नहीं लगाता हूँ, समझ पा रहे हो ना, क्योंकि भाई मैं भी इतना करोड़पति आदमी नहीं हूँ कि सब सब स्टॉक बाय कर लूँ, ठीक। तो दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक में अच्छा खासा you pattern बन रहा है और एक कप एंड हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है अभी। तो स्टॉक को अगर आपने होल्ड किया तो होल्ड करो, लेकिन एक स्टॉप लॉस लगाओ अगर स्टॉक नीचे जाता है। जैसे आपको याद होगा लास्ट वीडियो में मैंने आपको एक स्टॉप लॉस बताया था, अगर आपको याद है तो वो स्टॉप लॉस के रूप में आप स्टॉप लॉस यूज़ करो, या तो फिर आप जो लास्ट विंग आपको दिख रहा है, एक सेकेंड है, जस्ट एक, एक सेकेंड, एक सेकेंड यार। तो दोस्तों आप ये स्टॉप लॉस के रूप में यूज़ कर सकते हो, जैसे आपको दिख रहा है स्क्रीन में, ये आपका स्टॉप लॉस देना चाहिए, ये रहा जो निकल के आता है I think साढ़े चार रुपये या पाँच, हाँ साढ़े चार रुपये के आसपास या चार रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस आप स्टॉक में लगा सकते हो। अब बढ़ते हैं दोस्तों हमारे अगले स्टॉक की तरफ, BAJAJ HIDUSTHAN SUGAR। दोस्तों ये स्टॉक हमने आपको आठ रुपये के लेवल्स में रिकमेंड किया था, आठ रुपये से ऑलमोस्ट बाईस रुपये हो गया। और परसों या तीन चार दिन पहले वीडियो बनाया था, बहुत क्लियर कहा था भाई आरएसआई इंडिकेटर अस्सी प्लस हो चुका है, हमें संकेत दे रहा है कि स्टॉक कभी भी धड़ाम हो सकता है। एंड दोस्तों you can see stock धड़ाम हो चुका है। तो मैं आपको लगातार बताया था स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग कर लो, अब आप लोगों ने करा या नहीं करा मुझे नहीं पता, मेरी इसमें अभी कोई पोजीशन नहीं है, ठीक है, आपको ये बता देना चाहता हूँ। आप स्टॉक में क्या करना है, अभी स्टॉक लगातार नीचे गिरेगा, आपको पता है जो शुगर स्टॉक से लगातार भागने में लगे थे, तो ये भी रैली पार्टिसिपेट कर रहा था। साथ में आपको पता है ये कंपनी के जो फंडामेंटल है जीरो है, जीरो मतलब समझ जाओ, मतलब ये गधा था, गधा घोड़ा बन गया, मतलब ऑलमोस्ट हमारा पैसा इसने डेढ़ सौ दो सौ परसेंट का गेन दिया है, आठ रुपये नहीं छः रुपये के लेवल से, ठीक। बढ़ते हैं हमारे अगले स्टॉक की तरफ, इसका नाम है, इसका कोई नाम नहीं है, आपको दिखाता हूँ क्या है ये।
एक सेकेंड यार, ये क्या हो रहा है। तो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट लेसन होने वाला, सुनो। इसने भाई ने लिखा है, वैभव वीर जी ने, इन्होंने लिखा कि भाई आर एस आई इंडिकेटर पचास आ चुका है, किसका, आपका ये पी एम सी फिनकॉर्प, और मैंने बोला कि एक रुपये चालीस पैसे स्टॉक का सपोर्ट एरिया, उससे पहले बाय नहीं करना है, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको थोड़ा ना ज्ञान देना दे देना चाहता हूँ। बहुत लोग ना शायद कुछ मेरी वर्डिंग ना मिस कर देते हैं, या मैं आपको समझा नहीं पाता हूँ तरीके से, वो हो सकता है, राइट। और आप क्या पता कभी कभार वीडियो स्किप करके देखते हो तो आपको पूरी नॉलेज नहीं मिल पाती जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। दोस्तों देखिए, मैं हमेशा आपको कहता हूँ आर एस आई इंडिकेटर एक लैगिंग इंडिकेटर है, इस बात को समझो, ठीक है। अगर ऊपर सौ से वो गिरा है पचास, तो वो मात्र दो या तीन कैंडल में ही पचास आ जाएगा, समझ गए। आपको ये भी नोटिस करना है कि भैया ऊपर से जब नीचे गिरा है तो कितनी देरी, कितनी जल्दी गिरा है, पहली बात तो ये। और दूसरी बात दोस्तों देखो, जैसे मैंने आपको बताया कि आर एस आई का पचास आता है तो आपको पचास आते ही स्टॉक को ग्रैब नहीं करना है। मैंने पी एम सी फिनकॉर्प का चार्ट देखा, स्टॉक में लगातार लोअर सर्किट लग रहा है। एंड दोस्तों मैंने क्या बोला था आपको बता देना चाहता हूँ। मैं ये बोलता हूँ, जब आर एस आई इंडिकेटर पचास नीचे नीचे गिरे, पचास से नीचे गिरे और पचास गिरने के बाद मान लो जहाँ भी स्टॉक ने सपोर्ट लिया, तीस में लिया, चालीस में लिया, और लेने के बाद जब स्टॉक दोबारा ऊपर चढ़ता है, पचास के ऊपर क्लोज करता है आर एस आई इंडिकेटर में, तब स्टॉक को बाय करना है, समझ गए ना। पचास आते ही स्टॉक में खुद नहीं जाना है, आपको प्राइस एक्शन का कंफर्मेशन लेना है। पचास के नीचे जब नीचे जाए, जाने के बाद एक दो हरी कैंडल बनाए और बनाने के बाद दोबारा पचास के ऊपर जाए, तब स्टॉक को ग्रैब करना है, ये मैंने बोला था, राइट। तो बात समझने का प्रयास किया करो, ठीक है भाई। आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा पी एम सी फिनकॉर्प में क्या करना है। आगे बढ़ते हैं, ये EVEXIA करके एक स्टॉक है, ठीक है। इन्होंने नीचे कमेंट किया था, मुझे नहीं पता कंपनी क्या करती है, फंडामेंटल मुझे नहीं पता। चार्ट मुझे ये कह रहा है विवेक, स्टॉक ने एक अच्छा खासा क्लोज कर दिया है। अगर स्टॉक ने समहाउ ये कैंडल का लो तोड़ दिया, वीकली कैंडल मैंने खोला हुआ, ये जो आपको दिख रहा है, ये ये दिख रहा है ये वाला कैंडल, वीकली कैंडल मैंने खोला, ये अगर ये लो टूट गया ना, स्टॉक पे इतनी बड़ी मंदी देखने को मिलेगी, मतलब गिरावट देखने को मिलेगी जो आपने आज तक स्टॉक में कभी नहीं देखी होगी। मतलब ये जो लो है, अगर ये लो टूट जाता है, अगर आपने होल्ड किया तो स्टॉक से एग्जिट कर सकती हो। रिक्वेस्ट करूँगा खुद की एक बार रिसर्च कर लेना, अगर स्टॉक यहाँ से रिवर्स हो जाता तो मुझे ब्लेम मत करना, मैं आपकी जगह होता तो मैं डेफिनेटली स्टॉक से एग्जिट करता और दोबारा मौका मिलता दोबारा भी एंट्री करता, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अगर लो ब्रेक होता है तो आप स्टॉक से एग्जिट कर सकते हो, राइट। आगे बढ़ते हैं हमारे, ये TATA MOTORS I think हो चुका है। तो दोस्तों I think आज के हमारे सभी के सभी स्टॉक्स हो चुके हैं, लेकिन हाँ एक स्टॉक बचा हुआ है जो मैंने इसमें नहीं डाला इसका चार्ट। एक था IVC करके स्टॉक है, आपको याद आया, ठीक है। छः रुपये दस पैसे पंद्रह पैसे तीस पैसे का इस पर रिकमेंड किया था, उसमें हंड्रेड परसेंट का प्लेज था। I know pledge है, मुझे भी खुद पता है भैया, जो स्टॉक मैंने आपको रिकमेंड किया प्लेज है, लेकिन हर चीज़ मैं टेक्निकल और फंडामेंटल दोनों को मिक्स करके नहीं देता हूँ। जो मैंने छः रुपये का penny stock IVC आपको दिया था, सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से दिया था, ठीक है, सिर्फ टेक्निकल चार्ट को देख के मैंने आपको रिकमेंड किया था।
राइट। कुछ स्टॉक्स होते हैं जो सिर्फ टेक्निकल चार्ट को देख के भी ऊपर चले जाते हैं, तो बात को समझो, ठीक है भाई। तो आशा करता हूँ आपको आंसर मिल गया होगा जिन्होंने ये कमेंट किया था कि IVC में हंड्रेड परसेंट का प्लेज हो रखा है। तो भाई मेरे ख्याल से आज का जो एपिसोड है, एपिसोड नंबर आठ, वो भी ख़त्म हो चुका है। अगर आपको पसंद आया तो मेक श्योर लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट करने में कंजूसी मत करना, ताकि मैं आपके स्टॉक्स के ऊपर भी रिव्यू दे सकूँ, ठीक है भाई। ख़त्म करूँ वीडियो, अच्छा लगा ना? चलो bye bye, take care, good night है।